अल्ट्रा भक्ती चैनल पर आपका स्वागत है और नए वीडियोज के लिए सब्सक्राइब करें और बेल वाले बटन को दबाना न भूलें सब्सक्राइब करते हैं और उधर दक्ष महल में उत्री के लिए चिंतित प्रजापती दक्ष को नारजी सती की कुशलता और प्रसंदता का समाचार देते हैं दक्ष प्रतिवाद करते हैं और शिव के प्रति अपशब्द बोलते हैं पर नारद तो शिव विरोधी शब्द सुनना स्वीकार नहीं नारद उनके कक्ष से बाहर प्रस्थान करते हैं नारेन नारायन प्रानाम देवाजी. प्रानाम भावज्विर्णी प्रानाम उसे क्या प्राद को ग quindi जो आम उसे मिले विना ही लोट रहे थे नारायन नारायन दक्षप्रजा पतीर वाठल आपमे इतना उलज गया कि मुझे आपका ध्यान ही नहीं रहा मुझे क्षमा करना थावज देवर जी मुझे भी वो सब बताईए जो आपने अपने भाता श्रु से कहा अर्थाद आपने हमारी कुछ-कुछ बाते सुन ली है कुछ-कुछ सुन ली है पर तो ये बताईए कौन सा शुबसंदेश लेकर आप उन्हें बताने आये थे अधिवर रहो भगवार्य विश्व तुम सब्सकी मनोतामना फूर्ण करेंगे लिए हमारी बहन सती का पर संदेश लाए है देवर तुम्हारी बहन सती शिव जी की संगेनी बंकर संसार का सर्वोस्तम आनंद ले रही है और और इससे अधिक हम कुछ नहीं बताएंगे नाराया नाराया इसके अधिक हम कुछ जानना भी नहीं चाहते हैं हमारी बहन सुखी रहे बस यही हम सब कीछा है क्योंगात अब चुछ कुछ tsञा राए घवर जी ने ये क्या आज समय रात आच्या है हमारी सारी रातक्रान का अंधिक है झाल में के टे ख़ां स defines पात्र है तो तरह इंदे बस नंक्राइव का सब कराहिए कृषCl अब तुम्हारे विवाहमें आएगा अम बुझ्थे आजया देश्व इन देवियों के विवाह की तयारिया ठीजिए अन्यथा भिलम हो जाएगा भावाए नाराया नाराया रोहिनी नारची किसके विवाह की बात कहकर गया अभी अभी मैं क्या जानू तुम्हीं पूछलो माताश्री से तुम सबके विवाह की बात कर रहे थे देवर जी और उनकी भविश्यवाणी कभी असत्य नहीं होती समझी देवर्शी नारद में वीरणी दक्ष तथा उनकी कन्याओं की समस्या का समाधान तो किया किन्तु रति शिवसती विवाह में समलित ना होनी के कारण चिंतित है स्वयम काम देवा कर रति को शांत करते हैं और सपश्ट करते हैं कि उन्हें विवाह में न सहीं शिवसती में भातिक इच्छा उत्पन करने के लिए तो कैलाश जाना ही है कि ले तुम कहां हो रती रती तुम कहां हो प्रिये रती तुम कहां हो रती तुम कहां हो रती तुम कहां हो प्रिये तुम कहां हो अरे तुम यहां हो कि क्या बात है रती तुम मत से रुष्ट हो अरे कुछ तो बोलो तुम्हारा यह मौन मुझे जठित कर रहा है हाँ मैं आप से रुष्ठ हूए मेरी दुटी शिर्षती के शुभ विवाह पर स्वर्थ की सभी देवी देटा और अपसराएं सम्मे लिखों कि ना आप गर ना ही मुझे जाने की क्यों स्वामी इसलिए कि हमें ऐसा ही आदेश कि इसका परंपिता ब्रह्मा जीकर उन्होंने क कि हमारी उपस्तिती के आविशक्ता शिर्षती विवाह को पश्चाती होगी इस बात से परंपिता का ताक्तर है हमें ही अपने हाव भावों संकेतों और पुष्पवानों की वर्षा से शिव और सती में मिलन इच्छा जागरित करनी होगी उन्हें दांपत्य धर्म के कुछने का आदेश दिया है कि वसंथ परंपिता ब्रह्मा के आदेश का पालन हम अवश्य करेंगे हम तीनों कैलाश जाएंगे कि विए राजनों का सुप्ष भूगने वाली सपी को कैलाश आकर प्रसन्नता हुई या नहीं है स्वागने आपके चल्म में जब स्थार नहीं गया है इससे अधिक पसंता और क्या होगी कि विए बना इससे नहीं है बेरा से अनम, मन ना सुनना, जाए सरी नम वे भुले में, छेरे सर्णम मन ना सुनना, जाए सरी नम आई में बेरा से अनम जाए सर्णम टिर्मी आवे समनना जाए समय जाए समय तो मजजी कोई आप सचाई काचाओं के फूल के ले सब्सक्रेरों से उने चले के अपल ना सब्सक्रा आए बेदन के जिवे आपिया नम प्रेभी लेवे छेजे इस रदम मन का जूल का जाए नहीं आए बेदन के जिवे आपिया नम आए बेदन के जिवे आपिया नम आए बेदन के जिवे आए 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 कि चाहिए ऐंदी तुन कुदूं पहीन दित्क नदय स्टूंत्र और भॉतक को श्यक्यादु तुन्गेगादु तुन्गे माइशक्यादु तुन्गे पश्यक्यादु जिर्हावल पीद गया है सुर्व है दोरादन कीद जिर्हावल पीद गया है नाराय नाराय आओ नाराथ, आपने शुवसती के आनन्दिला के दर्शन किये अधुआ नहीं प्रभू, वो एक अध्बूत दर्श्य था, उस आनन्दमई रूप में अलवकिक नवदंपत्ति को देखना स्वयम में एक विचित्रान हो था तो क्या आप इस आनन्दिला का रहस्य समझे नाराथ? नारायन, नारायन, मैं बाल ब्रह्मचारी भला इस गूर रहस्य को कैसे समझ पाऊंगा? श्री हरी, आप इस परतनिक प्रकाश डाले तो अच्छा होगा यह प्रकृति और पुरुष का संगम है, इनकी यह आनन्द लेला स्रश्टी में नूतन घटनाओं का स्रिजन करेंगी क्या है स्रिजन का संबन्द विश्णू प्रिय लक्ष्मी की आगबंद से है? देखिए, आगे क्या होता है? सत्य है प्रभू, सत्य है, भविश्य की बात तो भोले ना थी जाने, परन्तु श्रिहरी, आपके मन की बात कुछ-कुछ मैं समझ गया हूँ, परन्तु शिवसती की लीला का रहस समझना निसंदेह कठिन है, नारा, यह नारा क्या देखिए देखिए देवी? अपकी आँंखों में चलक्ते प्रेम यह तो तुमारी आँखों में चलक्ते प्रेम का प्रतिधान है, जो जितना डूता है उत्ना ही पाता है मैंने आप से बहुत कुछ पाया है Sv других, कितना, यह में बता नहीं सकती चलो देवी पृथ्वी विहार करने चलिए पृथ्वी विहार स्वामीं एसा प्रतिव होता है कि आपने मेरे मन के बात पर सबस्या और उसकी पूर्ति के रोप में परस्ताद देया पृथ्वी विहार सच तो यह देवी सगुन रूप में तन भरी दो हों किन्तु आत्मा को यह है मन भी यह है और विचार की यह है अब चलो प्रित्वी विहार के लिए प्रित्वी यह है अब चलो प्रित्वी यह है अब चलो प्रित्वी यह है प्रित्वी यह है अब चलो प्रित्वी यह है अब चलो प्रित्वी यह है स्वामी यह महारिशी कौन है यह दुर्वासा रिशी है अत्री आनुसया के पुत्र इंगा भीशन फ्रोध जगत प्रसिद्ध है इनके क्रोध का परिणां जिसके प्रति इनका क्रोध जागरत हो जाए वो घूर संकर्ठ पर पढ़ जाता है किन्तु रिशी तो बही होता है जिसने काम क्रोध मोह को जीत लिया हो और रिशी दुर्वासा का क्रोध तो तुम चुपचब देखती जाओ इनके कृति से तुम्हें इनका सही परीशे मिल जाएगा वो देख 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 वो सोर से जो इसलिए आ रही है वो विद्यादरी चित्रांगदा है अब तनिक देखो क्या होता है कि अधिर गया है कि अधिर जाए को गया आए खिल्वास मेरा परांज वीकार करें तुम्हारा कल्यान हो इस अकिंचन की ओर से यह श्रद्धा सुमन आपको अर्पित है इन्हें स्विकार करें मैं रिशी वैरागी उस विद्या धरी से पुष्प माला लेना और उसका प्रयोग करना मुझे शोभा नहीं देता अब मैं इस पुष्प माला का क्या करूँ